Hello guys, welcome to my channel खुश रहो, मस्त रहो। आज हम बनाने जा रहे हैं veg kolhapuri. कोल्हापुर का खाना बहुत स्पाइसी होता है तो आज की हमारी ये सब्ज़ी भी बहुत स्पाइसी, बहुत मज़ेदार बनने वाली है। अगर आप स्पाइसी खाने के शौकीन हैं तो ये डिश को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहें। चलिए आइए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पे कुछ तैयारी करेंगे हम। ये मैंने वन थर्ड कप काजू लिया है और यहाँ पे पाँच मिर्च लिए हैं, जो सूखे हुए मिर्च आते हैं ना, ये तीखे वाले मिर्च हैं, ये पाँच मिर्च लिए हैं। दोनों को मैंने गर्म पानी में भिगो दिया है। सबसे पहले कोल्हापुरी मसाला बनाएँगे। एक टेबलस्पून धनिया लिया है, एक टेबलस्पून जीरा, एक स्टार नेस, एक छोटा चम्मच काली मिर्च, सात आठ लौंग के पीसेस, जावित्री, दालचीनी, चार इलायची, ये एक बड़ा चम्मच खसखस और एक बड़ा चम्मच तिल, सफ़ेद तिल जो होता है। इन सभी मसालों को हमको ड्राई रोस्ट करना है। खसखस और सफ़ेद तिल के अलावा सबसे पहले हम सारे मसाले हम पैन में डाल लेंगे। एकदम लो फ्लेम पे हम इन सभी मसालों को भूनेंगे। ये सारे मसाले मैंने पैन में डाल लिए हैं। अब एकदम लो फ्लेम पे हमें इन्हें भूनना है अच्छे से, जब तक अच्छे से इसमें खुशबू ना आने लगे। लौंग मैंने सात आठ पीस लिए हैं, तो आप भी इतनी क्वांटिटी लेना क्योंकि हमको ये gravy spicy बनानी है, तो लौंग जो है थोड़ा तेज़पन देती है इस gravy में, तो लौंग की क्वांटिटी अच्छी ही रखनी पड़ती है इसमें। ये मैंने इस, बाकी के मसाले भून लिए। अभी मैं तिल और खसखस डाल दिया है। तिल और खसखस को भूनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, इसके लिए हमने ये लास्ट में डाला है। अच्छे से ब्राउन होने तक हम इनको भून लेंगे। फिर इसमें मैं डाल रही हूँ चार table spoon desiccated coconut. Coconut का जो चूरा आता है, पाउडर आता है, ये वो है। चार बड़े चम्मच यानी चार टेबल स्पून मैंने वो डाल दिया है इसमें। आप इसकी जगह कोकोनट की गिरी भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर स्टोर करने के हिसाब से नहीं बना रहे हैं तो फ्रेश कोकोनट का यूज़ भी कर सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा लगेगा इसमें। सब मसाले और कोकोनट अच्छे से भुन गया है तो अब हम इसको ठंडा करके पीसेंगे। एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर दिया ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए और इसको पीस लेंगे। ये मैंने पीस लिया है। आप सोच रहे होंगे कोल्हापुरी मसाला रेड होता है। रेड इसलिए होता है कि वो लोग मिर्च इसी टाइम पे डाल देते हैं, लेकिन मैं मिर्च इसमें नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मैं फ्रेश बना रही हूँ, तो मैंने भिगो के मिर्च का यूज़ किया है।
अगर आप स्टोर करने के हिसाब से बना रहे हैं तो इतने मसाले के हिसाब से चार पाँच मिर्च आप ना भूनते टाइम पे डाल दीजिए लास्ट में, फिर मसाले के साथ ही पीस लीजिए। तो ये मसाला भी आपका रेड कलर का हो जाएगा। ठीक है, अभी हमारी मसाला बन गया है। अब सब्ज़ियाँ ली हैं मैंने यहाँ पे, गोभी ली है, मटर लिया है, शिमला मिर्च लिया है, गाजर है और फ्रेश बीन्स हैं। ठीक, अभी मैंने कढ़ाई में तेल गरम होने रख दिया है। चार बड़े चम्मच तेल गरम होने रखा है इसमें। सबसे पहले मैं डाल रही हूँ गोभी, क्योंकि गोभी और गाजर को जो है थोड़ा पकने में टाइम लगता है। तो जिन सब्जियों को पकने में टाइम लगता है वो सब्जियाँ सबसे पहले शैलो फ्राई कर लेंगे। अब इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं और डीप फ्राई और शैलो फ्राई नहीं करना चाहें तो हल्का सा बॉईल भी कर सकते हैं। तो इन्हें हमें सेवेंटी एट्टी परसेंट तक इसी में पका लेना है। ये मैंने गाजर और गोभी डाल दी है। अब हम इसे शैलो फ्राई कर लेंगे दो तीन मिनट के लिए, जब तक अच्छा सा कलर, इसका थोड़ा कलर ब्राउनिश हो जाए और थोड़ी सी पक जाए हमारी सब्ज़ियाँ, उसके बाद हम बाकी की सब्ज़ियाँ डालेंगे। अब गाजर और गोभी थोड़ी हो गई है, उसके बाद हम डाल देंगे अपने फ्रेंच बीन्स और कैप्सिकम यानी कि शिमला मिर्च। ये जो मटर है ये मैंने फ्रोज़न वाले लिए हैं, फ्रोज़न वाले ऑलरेडी बॉइल्ड होते हैं तो उसको मैं अभी नहीं डालूँगी, इसको मैं डायरेक्ट gravy में ही पकाऊँगी। तो ये सब सब्जियों को हम शैलो फ्राई कर लेंगे। सेवेंटी एट्टी परसेंट तक ही हमें पकाना है, क्योंकि बाकी की सब्जियाँ हमारे gravy में भी पकेंगी तो हमको ये जो सब्जियाँ हैं क्रिस्पी चाहिए, मशी नहीं चाहिए इनको। और जो ये सब्जियाँ हैं सारी हमको क्रंच वाली चाहिए, क्रंची होनी चाहिए। ठीक है, अभी सब्जियाँ हो गई हैं तो मैं निकाल रही हूँ उनको तेल में से। सब सब्जियों को मैंने निकाल लिया है। अब सेम तेल में मैं दो तेज पत्ते डाल रही हूँ। उसके बाद हम डालेंगे इसमें एक बारीक किया हुआ प्याज। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। जब तक हमारा प्याज भुन रहा है तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेंगे। ये सेम मिक्सर जार जिसमें मैंने मसाला पीसा था उसी में मैंने दो चॉप किए हुए टमाटर डाल दिए हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे सात आठ कलियाँ लहसुन की। लहसुन डाल दिया है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे अदरक। तो छोटे टुकड़े अदरक के डालूँगी मैं इसमें। उसके बाद जो लाल मिर्च भिगोई थी वो भी हम इसमें डाल देंगे। यहाँ पे मैंने तेज़ तीखी वाली लाल मिर्च का यूज़ किया है। अगर आप कम तीखा खाते हैं तो देगी मिर्च का यूज़ कीजिए, जिसको मराठी में बेड़गी मिर्च भी बोलते हैं, उसका यूज़ कीजिए। कलर के लिए मैं यहाँ डाल रही हूँ, ये सीक्रेट इंग्रेडिएंट है मेरा, चार पाँच छोटे छोटे टुकड़े बीट रूट के।
क्योंकि मैं देगी मिर्च यूज़ नहीं कर रही हूँ तो कलर के लिए बीट रूट बहुत अच्छा ऑप्शन है, उससे बहुत अच्छा कलर आएगा हमारी gravy में। यहाँ पे देखिए हमारा प्याज भी अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है और ये जो प्यूरी है ये भी बना लेंगे। इसके बाद मैं एक टेबल स्पून इसमें डाल रही हूँ देगी मिर्च का, थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ, थोड़ा सा अमचूर पाउडर। अब इसको भी अच्छे से भून लेंगे हम। इसके बाद थोड़ी सी कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को तेल में ही पहले भून लें तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है उसका। उसके बाद जो हमने मसाला बनाया है ना, उसकी चार बड़े चम्मच भर के मैं इसमें डाल रही हूँ, क्योंकि मैं ये चार जनों के हिसाब से gravy बना रही हूँ तो मैं चार बड़े चम्मच डाल रही हूँ। अगर आप आ, कितने लोगों के हिसाब से बना रहे हैं उसके अकॉर्डिंग ये मसाला एडजस्ट कर सकते हैं। थोड़ा सा मसाला बच गया है मेरा। अब इस मसाले को स्टोर करके भी रख सकते हैं, फ्रिज में ख़राब नहीं होता है ये। थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ ताकि ये मसाले अच्छे से भुन जाएँ और जले भी ना। तो थोड़ा सा पानी डालने के बाद भी हम इसको अच्छे से भून लेंगे। इस gravy में एक ख़ास बात यह है कि आप इसको जितना ज़्यादा भूनेंगे ना उतना ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आएगा। तो इस gravy में सबसे अच्छा काम भूनने का ही है, उसके अलावा कुछ नहीं करना है हमें। तो ये जो टमाटर की प्यूरी बनाई थी मैं वो भी डाल देती हूँ इसमें, इसको भी हम अच्छे से भून लेंगे। बीटरूट की वजह से आप देख रहे होंगे कलर कितना लाल लाल वो है। ये जो gravy जो मार्केट में मिलती है उसमें वो बहुत सारा लाल कलर, बहुत सारी देगी मिर्च, बहुत सारी मिर्च डालते हैं तो वो उनकी gravy रेड रेड होती है, ये कोल्हापुरी gravy. तो मैं इतना सब नहीं यूज़ कर रही हूँ, ना कलर यूज़ कर रही हूँ, ना देगी मिर्च भी बहुत ज़्यादा नहीं यूज़ कर रही हूँ। स्पाइसी gravy बनानी थी मुझे क्योंकि इस कोल्हापुर की जो gravy होती है वो बहुत स्पाइसी होती है, इसलिए मैंने स्पाइसी मिर्च का यूज़ कर लिया है। ठीक है, अगर आप कम स्पाइसी खाते हैं तो कम स्पाइसी वाली मिर्च यूज़ कीजिए। आधी तीखी आधी यानी कि दो तीखी वाली मिर्च और दो देगी मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं। ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। अब मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है, आप इसको अच्छे से भून लेंगे। इस gravy को हमें बहुत अच्छे से भूनना है। अब मैं तीन चार मिनट के लिए ढक के पका रही हूँ इसको। देखिए हमारी gravy अच्छे से भून गई है, तेल अलग से सेपरेट हो गया है। टमाटर और ये जो अदरक लहसुन मसाले जो भी डाले हमने बहुत अच्छे से भूनने हैं हमें। उसके बाद मसाला भूनने के बाद हम इसमें सब्जियाँ डाल देंगे जो हमने शैलो फ्राई की थी। इस स्टेज पे मटर भी डाल दूँगी मैं। और ये पनीर है, घर का फ्रेश बनाया हुआ पनीर है, वो भी डाल रही हूँ। अगर पनीर भी आप चाहें तो फ्राई करके डाल सकते हैं या शैलो फ्राई करके डाल सकते हैं। मैं ऐसे ही डाल रही हूँ।
अब दो मिनट तक हम इसे gravy के साथ पका लेंगे। जो हमने काजू भिगोए थे उसका भी मैंने पेस्ट बना लिया है। जो वन थर्ड कप काजू स्टार्टिंग में हमने भिगाए थे वो भी मैंने डाल दिए हैं इसमें। अगर आप काजू नहीं डालना चाहते तो आप इसमें मेलन सीड्स जो खरबूजे के बीज आते हैं उसका भी यूज़ कर सकते हैं, या आधे काजू आधे बीज का भी यूज़ कर सकते हैं। काजू से बहुत अच्छे क्रीमी क्रीमीनेस आती है। अब ये जो सेम मिक्सर जार जिसमें मैंने काजू पीसे थे उसमें मैंने आधा कप पानी डाला है और पानी डाल के उसी मिक्सर जार को मैंने मिक्सर जार वाले पानी को इसमें gravy में डाल दिया है। अब हमें इसे और पकाना है। नमक मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैं थोड़ा और नमक डाल रही हूँ। ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं, जितना नमक आप खाते हो उतना डाल सकते हैं। इसको ढक के पका लेंगे हम तीन चार मिनट के लिए अच्छे से। तीन चार मिनट पकने के बाद हम इसमें डालेंगे मलाई। मैं मलाई डाल रही हूँ, आप अमूल की फ्रेश क्रीम का भी यूज़ कर सकते हैं। ये तीन चार बड़े चम्मच मैंने मलाई के डाल दिए हैं। इसके बाद भी हम इसको और पकाएंगे। इसको बहुत अच्छे से भूनना है हमें, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। ये gravy की एक ख़ास बात और है कि अगले दिन आप खाएंगे ना तो जो मसाले हमने डाले हैं वो बहुत अच्छे से मैच्योर हो जाते हैं। नेक्स्ट डे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इस gravy का। अब मैं दो तीन मिनट के लिए इसको ढक के पका लूँगी। ये दो तीन मिनट बाद देखिए अच्छे से हमारी gravy पक गई है, ऑयल कितने अच्छे से सेपरेट हो गया है। इसके बाद बस लास्ट में हम हरा धनिया डालेंगे अपनी श्रद्धा अनुसार, जितना भी चाहे धनिया डाल सकते हैं। अगर आप इमीडिएटली सर्व करना चाहते हैं तो ये कंसिस्टेंसी परफेक्ट है। अगर आप थोड़ी देर बाद यानी आधे एक डेढ़ घंटे के बाद सर्व करने वाले हैं तो थोड़ा सा लिक्विड ही, थोड़ा सा पानी ज़्यादा डालिएगा, क्योंकि ये gravy रखने के बाद और थिक हो जाती है। ठीक है, तो पानी वो आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। चलिए आइए, हमारी gravy तैयार, सब्जी तैयार हो गई है तो हम इसको सर्व कर लेते हैं। बहुत spicy, बहुत अच्छी gravy, बहुत अच्छी सब्जी बनी है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसके बाद मैं एक तड़का दे रही हूँ ऊपर से इसको। इसके लिए तड़का पैन लिया है मैंने। तड़का पैन में तीन चार चम्मच, छोटे चम्मच मैं घी के डाल रही हूँ। घी को गरम कर लेंगे अच्छे से। जब घी गरम हो जाएगा अच्छे से तो उसमें हम डाल देंगे तीन चार लाल मिर्च।
गैस बंद कर दीजिए और एक चम्मच देगी मिर्च का डाल दीजिए। गैस बंद करने के बाद ही डालना है, नहीं तो हमारी मिर्च जो है वो जल जाएगी। ये तड़का डाल देंगे हम अपनी सब्ज़ी के ऊपर और हमारी सब्ज़ी सर्व करने के लिए एकदम तैयार है। अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हमेशा खुश रहिए, मस्त रहिए, मेरा चैनल ऐसे ही देखते रहिए। See you in the next video. Thank you for watching. Bye bye.